अधर्म को स्माप्त कर धर्म की स्थापना करने भक्तों के सभी पाप बाधाओं का नाश करने वाली शक्ति की स्वामिनी मा दुर्गा के तीसरे स्वरूप मा चंद्रघंटा की स्तूती पूजा अर्चना करने से सभी मनुकामनाई पूर्ण होती हैं क्योंकि मा चंद्रघंटा दिव्य शक्ति की स्वामिनी है तो आईए नवरात्री के तीसरे दिन मा चंद्र घंटा का पूजन कर उनका आशीरवाद प्राप्त करें माता दुर्गा की तीसरी शक्ति का स्वरूप मा चंद्र घंटा का ये स्वरूप परम कल्यानकारी है माता की क्रिपा से भक्तों को आलोकिक दर्शन होते हैं माता के पूजन से दिव्रिसुगंधिया, दिव्ध्वनिया भक्तों के मन को आनंदित कर देती हैं। माते पर घंटे के आकार का अर्ध चंद्र धारन करने की वज़े से उन्हें माता चंद्र घंटा देवी कहा जाता है। स्वरन रंग समान चमकीले श्रीर वाली माता के दस हाथ हैं, माता अपने दसो हाथों में खडग, शस्त्र, तथब्बान, धारन की रहती हैं। सिव पर सवार माता की मुद्रा हमें ये दिखाई देती है। कैसे पाएं माता का अशीरवाद। सचे मन से पूजा कर माता चंद्र घंटा के आशीरवाद से भक्तों को सभी पापों और बाधाओं से मुक्ति मिल जाती है। भक्त भी सिह सवार पर माता की तरह निर्भीक हो जाती हैं। सौम में और शांती के स्वरू पाली माता का पूजन करने से भक्तों में विनम्रता, चेहरे पर और आँखों में तेजगी वृध्धी होती है माता का स्तूती मंत्र नवरात्र के तीसरे दिन माता की स्तूती के लिए इस मंत्र का जाप जरूर करना चाहिए या देवी सर्व भूतेशु मा चंद्र घंटा रूपेन सस्थिता नमस्तस्याई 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 नमो नमा अर्थात हे माता सर्वत्र विराजमान और चंद्र घंटा के रूप में प्रसिद अंबे आपको मेरा बार बार प्रनाम है मैं आपको बारंबात प्रनाम करता हूँ पूजा नवरात्री के तीसरे दिन भक्तों को मा चंद्र घंटा समान सामली रंकी विवाहित महला का पूजन करना चाहिए भोजन में दही और हलवा खिलाना चाहिए भेट में कलश और मंदिर की घंटी जरूर भेट करें आरती नवरात्री के तीसरे दिन चंद्र घंटा का ध्यान मस्तक पर अर्द चंद्र मंद मंद मुस्कान दस हाथों में अस्त्र शस्त्र रखे खडग संग बांध घंटे के शब्द से हरती दुष्ट के प्रान सिह वहनी दुर्गा का चमके स्वरन शरीर करती विपदा शांती हरे भक्त की पीर मधुर्बानी को बोल कर सब को देती ग्यान जितने देवी देवता सभी करें सम्मान अपने शांत सो भाव से सब का करती ध्यान भव सागर में फसा हूं मैं करो मेरा कल्यान नवरात्रों की मां कृपा कर दो मां जै चंद्रघंटा मां जै चंद्रघंटा मां ये थी माता दुर्गा के तीसरे स्वरूप की जानकारी अब अगले एपिसोड में हम माता दुर्गा के चौथे स्वरूप के बारे में जानकारी प्रदान करेंगे